तो जैसे कि ये मिनी मशीन है, पिछली बार हमने जैसे कि इसकी अनबॉक्सिंग वगैरह करी थी और इस वीडियो में हम इसकी बोबिन भरेंगे और जो है धागा वगैरह चढ़ाएंगे और चला के देखेंगे ये कैसी चल रही है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप नए हैं और आपको धागा डालने में भी प्रॉब्लम होती है इसमें और बोबिन भरने में भी प्रॉब्लम होती है, तब भी आप जो है इसे सीख जाएँ, क्योंकि मुझे भी बहुत थोड़ा सा टाइम लगा इसको ध्यान से समझने में, क्योंकि इसकी बोबिन वगैरह कहाँ से क्या भरी जाती है, अलग तरीके से बिल्कुल सिस्टम है इसका, तो सब हम आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे जरूर क्लिक कर लें। अब दोस्तों इसमें हम जो है मोटे कपड़े भी चलाएंगे, महीन कपड़े भी चलाएंगे, सब कुछ देखेंगे। ओके तो दोस्तों अब हम इसको बॉबिन वगैरह इसकी भरते हैं। तो सबसे पहले बॉबिन भरने के लिए ये देखिए यहाँ पर छोटी सी आपको खूंटी वगैरह दिख रही होगी, तो हमको क्या करना है, इसको ऊपर कर देना है। उसके बाद इसमें रील को फंसा देना है। अब दूसरा काम करना है, दूसरा काम क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये पिन होगा, ये देखिए बटन है, इसको आपको ये देखिए निशान बने हैं तो इनको घुमाना है, इसको दबा के और इधर के लिए घुमा देंगे तो ये बाहर को आ जाएगा। ये देखिए अब हमको क्या करना है, अब हमको बोबिन को भर देना है। तो बोबिन भरने के लिए इसको निकालना होगा, वो खाली बोबिन को। देखिए इसको निकाल दिया, ये स्प्रिंग भी निकल आएगा। अब हमको ये धागे को लपेट देना है इसमें। लपेटने के बाद इसको यहाँ पर देखिए ये ऊपर का हिस्सा है, इसको फंसा देंगे, ये जाम हो गई। और अब हम बोबिन को भरते हैं। सबसे पहले अपना एडेप्टर लगाएंगे, जो चार्जर है इसको लगाना है हमको, ये वाली जो पिन है इनमें इसमें लगाना है और इसको लाइट में लगा देना है डायरेक्टली। तो देखिए इसका जो बटन है ये वाला, इसको हमको ऑन कर देना है। और देखिए ये बोबिन वगैरह हमारी भरने लगी, तो ऐसे ही भरी जाती है। तो ये बोबिन हमारी भर गई। अब हम धागे को चढ़ाते हैं, इसको फिर से दबाएंगे ऐसा करके, ये अंदर चला गया। उसके बाद इसको हम फिट करेंगे, ये जो है हिस्सा इसको लगाएंगे इसमें और ये हमने फिट कर दी। ओके, अब हम इसमें डालते हैं धागा, उसके बाद ऊपर साइड में।
उसके बाद यहाँ पर, उसके बाद इस लपलपी में। यहाँ पर पड़ेगा अब। उसके बाद ये डालते हैं, उसके बाद ये हम डाल देंगे सुई में और ये हमारा धागा पड़ गया फाइनली। बोबिन लगा लेते हैं अब। और देखिए इसमें खाली बोबिन मिलती है, डिब्बी वगैरह नहीं मिलती है। तो ये देखिए बोबिन ऑलरेडी लगी है, फिर भी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। इसको बोबिन को इस तरीके से आपको रख देना है सिर्फ, और कुछ नहीं करना है, इसमें रख देना है। रखने के बाद अब इसको पहिए को चलाना है और ये हमारा धागा बाहर आ जाएगा। ये धागा बाहर आ गया, इसको डिब्बी को इसको लगा देना है। और अब हम चलाते हैं कपड़े पे। इसके लिए स्टार्टर को हम लगा लेंगे, ये जो स्टार्टर है इसको लगा लेंगे। ये हमने स्टार्टर को देखिए ज़मीन में रख दिया है, अब हम पैर से चलाएंगे। ओके, इसको तो दोस्तों स्टार्टर देखिए हमने स्टूल के पास रख दिया और ये पैर से हम इसको दबाएंगे और ये चलेगी। ओके, ये जो बूट है इसको उठाया और अब हम लगाते हैं सिलाई। और ये भी देखेंगे टाँकी वगैरह लगा रहा है या नहीं। ये देखिए लाइट का बटन है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको दबाएंगे तो यहाँ पर की लाइट जल जाएगी, ऊपर लगी है यहाँ पर लाइट जल जाएगी, इससे ऑन हो जाएगी। लेकिन हमको स्टार्टर से चलाना है। और ये शायद टाँकी का है, वो अभी देखेंगे। मतलब बहुत हल्के हल्के चल रही है, बस मान के चलिए आपको छोटा मोटा काम करना हो तो आप इससे कर सकते हैं। देखिए इससे स्पीड बढ़ती है घटती है, पता नहीं स्पीड का क्यों दे रखा है, स्पीड तो वैसे भी ऑलरेडी कम है इतनी। अगर इस बटन को जो है हाई पे या एल पे है दबा देंगे तो स्पीड कम हो जाएगी, और इस बटन को अगर हम मतलब जो है इसको अगर हम ऐसे कर देंगे बाहर के लिए तो स्पीड थोड़ी सी तेज़ हो जाती है। बस टाँकी वगैरह का बटन नहीं है, टाँकी हम बताते हैं कैसे बांधना है। फिर इस तरीके से टाँकी बांध सकते हैं, जैसे छोटी मशीन में बांधते हैं ऐसे आप टाँकी बांध सकते हैं। बूट उठा के हल्का सा पीछे के लिए खींच के फिर आगे छोड़ देना है।
और यहाँ पर धागा है, कटर इससे कट जाएगा। अब हम थोड़ा मोटा करते हैं कपड़ा, देखते हैं चलेगी या नहीं। और कमेंट करना तो मैं इस पर देखेंगे कुछ पीस बना के शायद बन जाए। देखिए कितनी लेयरें हो गई, मैं आपको दिखा देता हूँ। दो जे हैं, दो जे चार और छः आठ लेयरें हैं शर्ट के कपड़े की, तो चल रही है इस पर। लेकिन ज़्यादा मतलब मोटे कपड़े आपको चलाने की इसकी ज़रूरत नहीं, तो ये बेकार हो जाएगी। देखिए चूँके मार गई, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बीच बीच में चूँके। तो ये हल्के कपड़ों के लिए होती है। अगर आप इस पर ज़्यादा मोटा पैंट वगैरह चलाएंगे, जीन्स वगैरह का, तो वो काम नहीं करेगी ठीक से। और बाकी इस पर देखिए सही चलेगी। तो इस तरीके से दोस्तों ये काम करती है और चला सकते हैं। अब सवाल ये है क्या ये आपको मशीन लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। देखिए घर में छोटा मोटा काम है, अगर सिलाई वगैरह आप ज़्यादा नहीं करते हैं तो, तो आप इसको ले लें। और वरना अगर घर में आप ब्लाउज वगैरह सब कुछ सिलते हैं और आप चाहते हैं लॉन्ग टाइम के लिए हमको जो है मशीन चाहिए है, तो आप एक हाथ वाली छोटी मशीन ही लें, जो कि जैसे ऊषा वगैरह की है तो वो पाँच हज़ार तक की आपको चार हज़ार तक की मिल जाएगी, वो ले लें, वो आपकी बहुत ही बेस्ट रहेगी। लेकिन अगर ये आप छोटे मोटे कपड़े सिलना चाहते हैं और आप चाहते हैं जगह वगैरह भी नहीं है इतनी, तो ये छोटी सी मशीन है तो आप इसको ले सकते हैं। बस ऐसे समझ लीजिए कपड़े वगैरह फटफटा जाते हैं, पुराने सिलाइयाँ वगैरह टूट जाती हैं, तो उनके लिए ये मशीन बेस्ट है। ओके, बाकी अगर पीस बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं छोटी मोटी, जैसे कि पैजामी हुई बच्चे की, झबले हुए बच्चे के, या फिर और भी जैसे छोटी मोटी चीज़ें हो गई घरे घरेलू, वो आप काम कर सकते हैं इसमें। लेकिन अगर आप प्रोफेशनल तरीके से ये काम नहीं करेगी। बाकी इसकी पैपिन वगैरह कैसे निकालते हैं, मतलब अगर आप धीरे धीरे मैं बताऊंगा, इसमें अगर ब्लाउज बनाना चाहें तो बनेंगे या नहीं बनेंगे वो भी धीरे धीरे हम बताएंगे। पैपिन वगैरह अगर निकालना हो इससे निकलेगी या नहीं निकलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से इसको चलाया जाता है। वीडियो ये अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।